हेलो फ्रेंट्स आज की वीडियो में हम 36 गड़ के प्रमुख लोक नृत्यों को देखेंगे इनमें पहला है सुवा या गौरान रित्य मुकुर्धर पांडे द्वारे इसे 36 गड़ का गर्बा कहा गया है यह नृत्य दिवाली के समय किया जाता है इस समय सुवा गीत गया जाता है सुवा गीत में केवल महिलाएं भाग लेती है इसमें मिट्टी का तोता बनाकर उसके चारो और महिलाएं थापड़ी बजाकन रित्य करती है सुवा रित्य में दो तोते रखे जाते हैं जो कि शिव एवं पार्वती का प्रतीक होता है अगला रित्य है पंतिन रित्य यह सतनाम पंत्य से संबंदित है इसमें नर्ता कला बाजी करते हैं वो पिरामिड बनाते हैं पंथिन रित्य के प्रमुक अलाकार स्वर्गी देवदास बंजारे जी हैं इस रित्य में प्रवयूक तो हने वाले प्रमुक वाद्य अंतर मांदर्वा जहांज हैं अगला लोक रित्य हैं राउत नाचा इसे गहिरानाज भी कहते हैं यह दिवाली के उत्सव पर किया जाता ह है या कार्तिक प्रवोधिनी एकदसी से प्रारब होके लगभग एक महिने तक चलता है राउत नाचा भगवान कृष्ण की पूजा का प्रतीक होता है इसमें गड़वा पाजानामक वाद्य अंतर बजाया जाता है राउत नाचा राउत जाती के लोगोद्वारक किया जात जिसमें केवल पूरुषी भाग लेते हैं इसमें पूरुष एक विशिष्ट वेजबुशा धारन करते हैं और आविशक्ता पढ़ने पर महिलाओं की भी वेजबुशा धारन करते हैं इसमें पूरुषों के हाथ में सजी हुई लाठी होती है इसे लेकर वे टोली में गातें इवं ब्रित्ति करते हैं राउतनाच मौसा पाटेव में देखें तो यह 1978 में परारमभ हुआ ठाइचा प्रारंभ है और वर्टमान 2023 का राउतनाचंगा च्यालिशव राउतनाचंग है राउतनाचा महस्वब बिलासपूर के लाल भादो शास्त्री मैदान में होता है या देवुठिनी एकदसी के समय प्रारम होता है राउतनाचा में प्रमुक्रस में मातर तेभार होता है एवं सुहाई बानना सुहाई पलास और मोर के पंग की रसी से बनी हुई होती है जिसे जानवरों के गले में बाधा जाता है थैंक यू